Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। pharmacy कॉलेजों में प्रवेश के लिए 19 से शुरू होंगे पंजीयन। तकनीकी शिक्षा विभाग ने pharmacy सहित अन्य कोर्सों में एडमिशन के लिए शेड्यूल जारी कर दिया है। बी फार्मा एवं डी फार्मा में तीन राउंड में प्रवेश होंगे। अंतिम चरण में कॉलेज लेवल काउंसलिंग होगी। पहले राउंड में 19 से 27 नवंबर तक पंजीयन होंगे। छात्र छात्राएं 28 एवं 29 नवंबर को रजिस्ट्रेशन में सुधार एवं दस्तावेजों का सत्यापन करा सकते हैं। विभाग द्वारा 7 दिसंबर को सीटों का आवंटन किया जाएगा। इसके बाद विद्यार्थी 13 दिसंबर तक प्रवेश ले सकेंगे। महंगा हुआ Dubai जाना, एकमात्र सीधी उड़ान का किराया पचास हजार रुपए। इंदौर से Dubai जाने वाले प्रदेश की एकमात्र सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान में इन दिनों सीट पाने के लिए ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ रहा है। आम दिनों में आने जाने का किराया सत्ताईस से तीस हजार रुपए होता है, जो पचास हजार रुपए तक पहुंच गया है। वहीं दिल्ली या मुंबई होकर जाने में यह टिकट आज भी सत्ताईस से तीस हजार रुपए में मिल रहा है। लंबे समय से इस उड़ान को सप्ताह में तीन दिन करने की मांग की जा रही है, लेकिन कोई निर्णय नहीं हो पा रहा है। मजबूरन लोगों को महंगा सफर करना पड़ रहा है। स्कूल शिक्षा विभाग और जनजाति विभाग की सूची में नाम की हो रही है पुनरावृत्ति। शिक्षक पात्रता परीक्षा 2018 के तहत उच्च माध्यमिक व माध्यमिक शिक्षक की भर्ती प्रक्रिया जारी है। चार साल बाद अब भी भर्ती प्रक्रिया पूरी नहीं की गई है। अब ये अभ्यर्थी सोमवार को भोपाल में बड़ा प्रदर्शन करेंगे। शिक्षक पात्रता परीक्षा संघ के रंजीत गौड़ ने बताया कि प्रदेश भर से चयनित अभ्यर्थी आज भोपाल आएंगे। अभ्यर्थी लोक शिक्षण संचालनालय के बाहर दोपहर 12 बजे प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने बताया कि कई अभ्यर्थियों के नामों की पुनरावृत्ति की जा रही है। Neemuch में पोस्ता मंडी व्यापारियों ने मांगी एक हफ्ते की मोहलत। मध्य प्रदेश की Neemuch में पोस्ता मंडी शुरू करने अधिकारी व व्यापारी आपस में समन्वय बनाने की कोशिश जारी है। पोस्ता व्यापारी अलग अलग पोस्ता मंडी पुनः शुरू करने के लिए विभागों के साथ तीन बार बैठक कर चुके हैं। तीनों बैठक बेनतीजा रही क्योंकि व्यापार पर सरकार पोस्ता की नीति स्पष्ट नहीं है। इससे व्यापारी असमंजस में है। पहले नारकोटिक्स विभाग पोस्ता दाना की प्रोसेसिंग लाइसेंस जारी करता था। छह साल पहले पर सरकार ने नीति बदल दी। वहीं बंद पड़ी पोस्ता मंडी पुनः शुरू करने के लिए प्रयास जारी है। बैठक में व्यापारियों ने अपनी समस्याएं बताई। ढाई सौ करोड़ की लागत से बनेंगे भोपाल शहर में दो double decker flyover. राजधानी में प्रदेश के पहले दो double decker flyover का निर्माण लगभग 250 करोड़ रुपए की लागत से कराया जाएगा। इनमें पहला फ्लाईओवर तीन किलोमीटर लंबाई और 19 मीटर चौड़ा संत हिरदाराम नगर में बनेगा, तो वहीं दूसरा नरेला विधानसभा के प्रभात चौराहे पर 750 मीटर लंबा और 15 मीटर चौड़ा बनेगा। इन दोनों फ्लाईओवर से मेट्रो लाइन गुजरेगी। इस वजह से इनका निर्माण शुरू होने में देरी हो रही थी। मेट्रो और पीडब्ल्यूडी के अधिकारियों के बीच कई दिनों से निर्माण कार्य को लेकर तालमेल नहीं बन पा रहा था। इसी के चलते हुजूर विधायक रामेश्वर शर्मा ने बैरागढ़ में और नरेला विधायक एवं चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने प्रभात चौराहे पर शनिवार को निर्माण स्थल का निरीक्षण किया।
मध्य प्रदेश में बुजुर्गों के माध्यम से घर घर पेट बनाएगी कांग्रेस। अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस ने सभी वर्गों को साधने का काम प्रारंभ कर दिया है। बुजुर्गों के माध्यम से पार्टी ने घर घर पेट बनाने की कार्य योजना बनाई है। इसके अंतर्गत चुनाव से तीन माह पूर्व जो वचन पत्र जारी किया जाएगा, उसमें सत्ता में आने पर वरिष्ठ नागरिकों को सम्मान निधि देने का प्राविधान करने का वादा होगा। आय की वार्षिक सीमा निधि प्राप्त करने के आड़े नहीं आएगा, पर इसका लाभ उन्हें ही मिल सकेगा जिन्हें अभी किसी प्रकार की पेंशन नहीं मिल रही है। प्रदेश में 60 वर्ष से अधिक आयु के सत्तर लाख अठारह हजार मतदाता हैं। राष्ट्रीय स्तर पर भाजपा में बढ़ा शिवराज सिंह चौहान का कद। वैसे तो भाजपा अपने दिग्गज नेताओं को जाति या समाज के चेहरे के रूप में पेश नहीं करती, लेकिन जातिगत समीकरणों को साधने के लिए उपयोग करने में भी पीछे नहीं रहती। ऐसे ही एक ओबीसी चेहरे का भाजपा में प्रभाव लगातार बढ़ रहा है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान यूँ तो देश की सियासत में मामा के नाम से लोकप्रिय है, लेकिन ओबीसी मतदाताओं को लुभाने के लिए भाजपा में राष्ट्रीय स्तर पर उनका कद लगातार बढ़ रहा है। बीते दिनों कर्नाटक में आयोजित पार्टी के ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय अधिवेशन में उनकी उपस्थिति और भाषण चर्चा में रहे। हिमाचल प्रदेश में उन्हें स्टार प्रचारक बनाया गया है। बेटियों पर बुरी नजर डालने वाले दरिंदे फांसी पर चढ़ाए जाएँगे। बेटियाँ हमारे लिए देवियाँ हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। हमने ही लाडली लक्ष्मी योजना के अंतर्गत बेटियों की पढ़ाई और अन्य योजनाएँ घोषित की है। हमने कठोर कानून बनाए हैं। बेटिया की तरफ गलत नजर से देखने वाले दुराचारी और दरिंदे फांसी पर चढ़ा दिए जाएँगे। यह बात मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने खालवा में तेंदुपत्ता संग्राहकों के बोनस वितरण कार्यक्रम के दौरान कही। उन्होंने यहां नौ जिलों के तेंदुपत्ता संग्राहकों को बयालीस करोड़ रुपए के बोनस वितरण का शुभारंभ किया। तीन वेदर सिस्टम एक्टिव, पश्चिमी विक्षोभ से बदलेगा मौसम। आठ नवंबर को नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होगा, जिसके कारण मध्य प्रदेश के मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। एमपी मौसम विभाग के अनुसार आज से मौसम के मिजाज बदल सकती हैं और आठ नवंबर को हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इस दौरान ग्वालियर चंबल संभागों के जिलों में कहीं कहीं वर्षा भी हो सकती है। वहीं दस नवंबर के बाद तापमान में गिरावट के आसार बनेंगे और ठंड बढ़ना शुरू हो जाएगी। बाढ़ से अनाज बर्बाद होने पर बीमा कंपनी ने किया 33 लाख रुपए का भुगतान। तीन माह पहले बेतवा नदी में आई बाढ़ के कारण एक ग्रेडिंग प्लांट में रखा 730 क्विंटल अनाज और मशीनरी खराब होने पर बीमा कंपनी ने प्लांट संचालक को 33 लाख रुपए की क्षतिपूर्ति राशि का भुगतान किया है। शहर के बेतवा किनारे महलघाट के समीप स्थित समीर कांता फूड के संचालक लवेश पितलिया ने बताया कि तीन वर्ष पहले उन्होंने पंजाब नेशनल बैंक की कीरी मोहल्ला शाखा से लोन लेकर अनाज ग्रेडिंग का काम शुरू किया था। उन्होंने एक अगस्त को Cholamandalam MS general insurance company से अपने प्लांट का बीमा कराया था और तेईस अगस्त को आई बाढ़ के कारण उन्हें भारी नुकसान उठाना पड़ा।
अपनी मांगों को लेकर राघोगढ़ से गुना 35 किलोमीटर पदयात्रा करेंगे दिव्यांग। प्रदेश भर के दिव्यांग आज से अपनी प्रमुख मांगों को लेकर राघोगढ़ से गुना तक 35 किलोमीटर की पैदल यात्रा करेंगे। उक्त यात्रा 10 दिन में पूरी होगी। इसके बाद कलेक्टर को अपनी 10 सूत्रीय मांगों को लेकर ज्ञापन सौंपेंगे। उक्त स्वाभिमान यात्रा गुना ज़िले के दिव्यांग संगठन द्वारा निकाली जा रही है। जानकारी के अनुसार प्रदेश भर से आए करीब एक हज़ार दिव्यांग सोमवार को मंगल भवन में एकत्रित होंगे, जिनके ठहरने और भोजन आदि की व्यवस्था संगठन व समाज सेवियों द्वारा की गई है। सुबह 10 बजे हरी झंडी दिखाकर दिव्यांग स्वाभिमान यात्रा की शुरुआत की जाएगी। उक्त यात्रा 35 किलोमीटर की है, जो राघोगढ़ से गुना कलेक्ट्रेट तक जाएगी। खंडवा में पौने दो अरब खर्च, फिर भी टैंकरों से बट रहा पानी। खंडवा शहर में बेहतर पेयजल व्यवस्था के लिए पौने दो अरब रुपए खर्च होने के बाद भी टैंकरों से पानी का वितरण हो रहा है। नगर निगम के लाल चौकी स्थित फ़िल्टर प्लांट, झीलोद्यान और सर्किट हाउस स्थित वाटर सप्लाई पॉइंट से प्रतिदिन प्रभावित क्षेत्रों में टैंकरों से पानी भेजा जा रहा है। एक दिन में करीब पचास हज़ार लीटर पानी टैंकरों से बांटा जा रहा है। वर्ष दो हज़ार नौ में शहर में लाई गई एक सौ छह करोड़ की नर्मदा जल योजना में अब तक पौने दो अरब रुपए लगाए जा चुके हैं। बावजूद इसके इस योजना से शहर में अधिकांश हिस्सों में पानी नहीं जा रहा है। पाइपलाइन बार बार फूटने की वजह से अब एक करोड़ पाँच लाख रुपए पेयजल व्यवस्था पर और लगाने की योजना शासन को भेजी गई है। पेंशनरों के लिए अच्छी खबर, अब मिलेगी ये खास सुविधा। देश भर के पेंशनरों, अगर अभी तक आपने जीवन प्रमाण पत्र जमा नहीं किया है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट जमा करने के लिए कोषागार, बैंक या अन्य किसी विभाग में जाने की ज़रूरत नहीं है। पेंशनरों की सुविधा के लिए डाक विभाग ने योजना शुरू की है। वहीं एसबीआई समेत कई बैंकों ने अपने ग्राहकों के लिए डोर स्टेप बैंकिंग की सुविधा दे रखी है। इसी कड़ी में पंजाब नेशनल बैंक और बैंक ऑफ़ बड़ौदा ने भी यह सुविधा शुरू कर दी है। मध्य प्रदेश में राज्य प्रशासनिक सेवा के सैंतीस अधिकारियों के तबादले। मध्य प्रदेश ने रविवार को राज्य प्रशासनिक सेवा के सैंतीस अधिकारियों का तबादला कर दिया है। इसमें तीन साल से एक स्थान पर पदस्थ डिप्टी कलेक्टरों को नवीन पदस्थापना दी गई है। स्वास्थ्य विभाग की उप सचिव सपना एम लोवंशी अब इंदौर की अपर कलेक्टर होंगी। Neemuch के संयुक्त कलेक्टर राजेंद्र कुमार सिंह को भी इंदौर पदस्थ किया है। राज्य निर्वाचन आयोग के उप सचिव अजीजा सरशार ज़फ़र को अपर संचालक स्वास्थ्य सेवाएँ बनाया है। डीए के बाद कर्मचारियों को मिलेगी एक और खुशखबरी, सैलरी में आएगा बम्पर उछाल। केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों को जल्द एक और खुशखबरी मिल सकती है। संभावना जताई जा रही कि महँगाई भत्ते और बोनस के बाद अब फिटमेंट फैक्टर पर भी जल्द फैसला हो सकता है। केंद्रीय कर्मचारियों का फिटमेंट फैक्टर तीन फ़ीसदी से तीन दशमलव छह आठ फ़ीसदी तक बढ़ाया जा सकता है। इसमें न्यूनतम बेसिक सैलरी में आठ हज़ार की बढ़ोतरी होगी और बेसिक सैलरी अठारह हज़ार से बढ़कर छब्बीस हज़ार हो जाएगी। हालाँकि इस संबंध में सरकार की तरफ़ से अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है।
ग्वालियर में डेंगू का कहर, अब तक 175 बच्चे आए चपेट में। डेंगू की चपेट में अब तक 175 बच्चे आ चुके हैं। डॉक्टर घर में बच्चों को मच्छर से सुरक्षित रखने के लिए घरेलू उपाय करने का सुझाव दे रहे हैं, जिससे डेंगू के डंक से बच्चों व बुजुर्गों को बचाया जा सके। डेंगू की चपेट में 23 लोग आए, जिसमें 12 बच्चे शामिल हैं। इन बच्चों की उम्र पाँच महीने से लेकर सत्रह साल बताई गई है। देखा जा रहा है कि छोटी उम्र के बच्चों को डेंगू आसानी से शिकार बना रहा है। जिले में अब तक 130 बच्चे डेंगू की चपेट में आ चुके हैं। डॉक्टर विनोद दोनेरिया का कहना है कि बच्चों की त्वचा मुलायम होने के कारण डेंगू का मच्छर आसानी से उन्हें अपना शिकार बना लेता है। ऐसे में जरूरी है कि बच्चों की मच्छरों से सुरक्षा करें। जम्मू कश्मीर को जल्द मिल सकता है राज्य का दर्जा, वित्त मंत्री ने पहले संकेत दिया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संकेत दिया है कि केंद्र जम्मू कश्मीर को फिर से राज्य का दर्जा देने के बारे में विचार कर रहा है। वित्त मंत्री नई दिल्ली में एक इवेंट में केंद्र की तरफ से राज्यों को दिए जाने वाले फंड के बारे में बता रही थी, जब उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर फिर से राज्य बन सकता है। हालाँकि फिर उन्होंने अपनी बात को संभालते हुए कहा कि ऐसा आने वाले समय में हो सकता है। कर्मचारियों को बड़ा तोहफा मिलेगा, सौ फीसदी वेरिएबल पे का लाभ। देश की IT sector की दिग्गज कंपनी विप्रो ने अपने कर्मचारियों को लेकर बड़ी घोषणा की है। कंपनी ने इस वित्तीय वर्ष के लिए दूसरी तिमाही के लिए टीम लीडर स्तर पर 100 प्रतिशत परिवर्तनीय वेतन जारी करने की घोषणा की है। इससे कर्मचारियों में खुशी की लहर दौड़ गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार नए साल से पहले विप्रो कंपनी ने अपने कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। कंपनी की तरफ से कहा गया है कि विप्रो अपने टीम लीडर लेवल के कर्मचारियों को मौजूदा वित्त वर्ष की दूसरी तिमाही में 100 प्रतिशत वेरिएबल पे दिया जाएगा। बाकी कर्मचारियों को उनकी यूनिट की लक्ष्य उपलब्धि के आधार पर भुगतान मिलेगा। कंपनी नीति के प्रदर्शन के अनुसार परिवर्तनीय वेतन तिरानवे दशमलव पांच प्रतिशत आता है। हवा का बदला रुख, तापमान बढ़ने का सिलसिला बरकरार। अलग अलग स्थानों पर सक्रिय तीन मौसम प्रणालियों के असर से हवाओं का रुख बदला हुआ है। हवाओं के साथ नमी आने पर ऊंचाई के स्तर पर बादल छाने लगे हैं। इस वजह से दिन रात के तापमान में धीरे धीरे बढ़ोतरी होने का सिलसिला बना हुआ है। राजधानी में भी रात का तापमान सामान्य से एक डिग्री सेल्सियस अधिक दर्ज किया गया है। दिन का तापमान भी दो दिन से सामान्य से तीन डिग्री अधिक दर्ज किया जा रहा है। इससे धूप में चुभन महसूस होने लगी है। मौसम वैज्ञानिकों के मुताबिक अभी तीन चार दिन तक मौसम का मिजाज इसी तरह बना रहने की संभावना है। उधर रविवार को मध्य प्रदेश में सबसे कम तेरह डिग्री सेल्सियस तापमान मंडला में रिकॉर्ड किया गया। रिलायंस के निवेशकों को बम्पर फायदा, एक हफ्ते में ही कमा लिए पैंतालीस हजार करोड़। बीता सप्ताह मुकेश अंबानी के नेतृत्व वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के शेयर होल्डर्स के लिए शानदार साबित हुआ। कंपनी के निवेशकों ने एक हफ्ते में ही करोड़ों रुपए कमा लिए। दरअसल बीएसई पर लिस्टेड टॉप टेन कंपनियों में से सात का मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख करोड़ तैंतीस हजार सात सौ सात रुपए बढ़ गया। इस दौरान सबसे ज्यादा फायदे में रिलायंस इंडस्ट्रीज रही।
उम्मीदवारों के लिए अच्छी खबर 21 नवंबर तक करें आवेदन। मध्य प्रदेश में बोर्ड परीक्षा की तैयारी की शुरुआत हो चुकी है। छात्रों की मदद के लिए मध्य प्रदेश बोर्ड द्वारा बड़े कदम उठाए जा रहे हैं। वहीं एमपी बोर्ड की हेल्पलाइन सेवा में पोस्ट ग्रेजुएट के लिए बड़ा मौका है। दरअसल विद्यार्थियों की मदद के लिए संचालित की जाने वाली हेल्पलाइन सेवा के लिए अनुभवी परामर्शदाता से आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इसके लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। हेल्पलाइन सेवा वैकेंसी 1 जनवरी से 31 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बड़ी खबर, प्रोविडेंट फंड को लेकर जारी हुए नए नियम। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए बड़ी खबर है, सरकार ने रिटायरमेंट फंड से जुड़े हुए नियमों में बड़ा बदलाव हुआ है। सरकार की ओर से मिली जानकारी के मुताबिक जनरल प्रोविडेंट फंड के नियमों में बड़ा बदलाव हुआ है। अगर आपके घर में भी कोई सरकारी कर्मचारी है तो उन सभी के लिए जरूरी खबर है। आपको बता दें, सरकार ने अब जीपीएफ में निवेश की सीमा तय कर दी है। प्रोविडेंट फंड के निवेश पर सीलिंग लगा दी गई है। सरकार की ओर से लिए गए इस फैसले के बाद सरकारी कर्मचारी जीपीएफ में सिर्फ पांच लाख रुपए तक जमा कर सकते हैं। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने जीएसटी लगाने पर 60 दिन के भीतर निर्णय पारित करने दिए निर्देश। हाईकोर्ट में एक मामले की सुनवाई के दौरान विकसित प्लॉट पर 12 प्रतिशत जीएसटी लगाने से जुड़ी करारोपण संबंधी दुविधा को स्पष्ट किया गया है। हाईकोर्ट ने मामले पर सुनवाई के बाद भोपाल विकास प्राधिकरण को निर्देश दिए कि उक्त परिपत्र में दिए गए प्राविधानों के तहत जीएसटी लगाने पर 60 दिन के भीतर निर्णय लें। बालाघाट से खंडवा के लिए रवाना होगी कांग्रेस जनों की भारत जोड़ो यात्रा। कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा को लेकर कांग्रेस जनों में अपार उत्साह नजर आ रहा है। यही वजह है कि कांग्रेस जनों द्वारा बालाघाट से खंडवा जिले तक यात्रा आयोजित की जा रही है, जो सिवनी, छिंदवाड़ा, बैतूल, टिमरनी होते हुए खंडवा पहुंचेगी, जहां सभी कांग्रेस जन राहुल गांधी द्वारा आयोजित भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगे। जिला कांग्रेस कमेटी अध्यक्ष सुनील शर्मा ने बताया कि यह यात्रा बैतूल जिले से भी होकर गुजरेगी। इसके लिए रविवार शाम सर्किट हाउस में वरिष्ठ कांग्रेस जनों की बैठक की गई। बैठक में पूर्व मंत्री एवं मुलताई विधायक सुखदेव पानसे, बैतूल विधायक नीलेश डागा, भैंसदेही विधायक धर्मू सिंह सिरसाम समेत कांग्रेस के पदाधिकारी गणों ने विचार विमर्श किया। एम्स में मरीजों की हर जानकारी होगी ऑनलाइन। राजधानी के साकेत नगर में स्थित अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की वेबसाइट पर अब मरीजों से जुड़ी हर जानकारी रियल टाइम मिल सकेगी। इसके लिए संस्थान की वेबसाइट को अपडेट किया जा रहा है। इसके बाद अस्पताल में दी जाने वाली तमाम सुविधाओं की जानकारी ऑनलाइन होगी। इसमें सबसे पहले अस्पताल में इमरजेंसी बिस्तरों की जानकारी साझा की जाएगी, फिर बाहर रोग विभाग विभिन्न वार्डों में बिस्तरों की स्थिति, दाखिल मरीजों की संख्या और वेटिंग की जानकारी जोड़ी जाएगी। इसे लोग वेबसाइट के डैशबोर्ड पर देख सकेंगे। ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।